Hello guys, welcome to our channel DK pharma tutorial. Guys तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं medicinal chemistry सेकंड का यूनिट थर्ड, जिसमें हम देखेंगे Anti-Arrhythmic drug के बारे में। तो गाइस हमने फार्माकोलॉजी में Anti-Arrhythmic drug को काफ़ी डिटेल से देखा था, इसका मोड ऑफ एक्शन वगैरह। तो इस वीडियो में हम देखेंगे इसका SAR एंड synthesis. तो गाइस अगर आपने फार्माकोलॉजी वाला लेक्चर नहीं देखा है तो उसको एक बार ज़रूर देख लीजिए इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो गाइस आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक को। तो सबसे पहले हम देखते हैं SAR of Disopyramide phasphate. तो Disopyramide phasphate जो है वो class one anti arrhythmic drug होती है, जिसमें कार्डियक डिप्रेसेंट प्रॉपर्टी भी होती है। ये mainly sodium and potassium channel को ब्लॉक करके अपना एक्शन शो करती है, जिसके कारण कार्डियक एक्शन पोटेंशियल का ड्यूरेशन जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है। ये था इसका एक जनरल इंट्रोडक्शन। देन अब हम देखते हैं इसका सार। तो ये है गाइस Disopyramide phasphate का स्ट्रक्चर। तो इसका स्ट्रक्चर मेनली फोर कंपोनेंट से मिलके बना है। फर्स्ट है phenyl ring, pyridine ring, butanamide chain and diisopropyl amino group. तो इस इसी ग्रुप को हम यहाँ से जब रिप्लेस करते हैं तो इसकी एक्टिविटी पे क्या इफ़ेक्ट होती है उसको हम देखेंगे सार में। तो सबसे फर्स्ट देखते हैं हम फिनाइल रिंग। तो फिनाइल रिंग जो है वो जो है Anti-Arrhythmic एक्टिविटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो ये जो फिनाइल रिंग है वो हमेशा अनसब्सटीट्यूटेड होना चाहिए। अगर हम इसमें कोई भी सब्सटीट्यूशन कर देते हैं तो इससे इसकी एक्टिविटी जो है वो डिक्रीज़ हो जाती है। मतलब जैसे कि हमने यहाँ पे बी आर लगा दिया, सी एल लगा दिया, क्लोरीन लगा दिया, या कोई भी अदर ग्रुप इसमें हम ऐड कर देंगे तो इससे इसकी एक्टिविटी जो है वो डिक्रीज़ हो जाती है। देन सेकेंड है पायरिडिन रिंग। तो पायरिडिन रिंग भी जो है वो Anti-Arrhythmic एक्टिविटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये भी अनसब्सटीट्यूटेड होना चाहिए। अगर हम इस ग्रुप को यहाँ से रिमूव कर देंगे तो इससे इसकी एक्टिविटी जो है वो डिक्रीज़ हो जाती है। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसकी एक्टिविटी के लिए। देन थर्ड है ब्यूटेनामाइड चेन। तो ब्यूटेनामाइड चेन भी Anti-Arrhythmic एक्टिविटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और अगर हम इस एमाइड ग्रुप को यहाँ से रिप्लेस कर देते हैं और इसके प्लेस पे हम सेकेंडरी एमिन जैसे कि सेकेंडरी एमिन को यहाँ पे ऐड कर देंगे तो इससे इसकी एक्टिविटी जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। लेकिन अगर हम यहाँ पे कोई भी नेट्राइल ग्रुप को ऐड करते हैं तो इससे इसकी कार्डियक एक्टिविटी जो है वो डिक्रीज़ हो जाती है। देन फोर्थ है डाई आइसोप्रोपाइल अमीनो ग्रुप। तो ये जो ग्रुप है वो Anti-Arrhythmic एक्टिविटी के लिए इंपॉर्टेंट होती है फोर्थ पोजीशन में। लेकिन हम इसको अगर रिप्लेस करते हैं स्मॉल लाइपोफिलिक ग्रुप से तो इसकी कार्डियक एक्टिविटी जो है वो रिड्यूस हो जाती है। तो गाइस इसी तरह से जब हम इसमें से कोई भी ग्रुप को रिप्लेस करते हैं या ऐड करते हैं तो इसी तरह से इसकी एक्टिविटी को अफेक्ट करते हैं। तो गाइस ये सारा आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं।
तो गाइस अब हम देखेंगे synthesis of diso diso pyramide phosphate. तो सबसे पहले हम देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन क्या होता है। तो डाइसोपायरामाइड फास्फेट जो है वो क्लास वन Anti-Arrhythmic एजेंट्स होता है, जिसमें कार्डियक डिप्रेसेंट प्रॉपर्टी होती है। मतलब ये जो भी डिपोलराइजेशन की प्रोसेस होती है हार्ट में, उसको ये इनिबिट कर देता है, फेस जीरो जो है उसको इनिबिट करके। They act by block both sodium and potassium channel in cardiac membrane during the phase zero of cardiac action potential. तो ये सोडियम एंड पोटेशियम चैनल दोनों पे ही अपना इफेक्ट शो करती है और उसको ब्लॉक कर देती है, जिसके कारण सोडियम एंड पोटेशियम आयन जो है उसका इन्फ्लक्स नहीं हो पाता है, जिसके कारण फेस जीरो जो है एक्शन पोटेंशियल जो है वो इनिबिट हो जाता है। तो अगर ये इनिबिट हो जाएगा तो फेज जीरो में क्या होता है, इसमें रैपिडली डीपोलराइजेशन होता है। तो अगर हम इस चैनल को ही ब्लॉक कर देंगे तो कोई भी जो है आयंस जो है वो इंटर नहीं करेंगे सेल के अंदर, जिसके कारण उसका डीपोलराइजेशन जो है वो नहीं होगा, जिसके कारण कार्डियक एक्शन पोटेंशियल का ड्यूरेशन भी इंक्रीज़ हो जाता है। तो ये था इसका एक जनरल इंट्रोडक्शन। देन अब हम देखेंगे इसका सिंथेसिस। तो गाइस ये है स्ट्रक्चर ऑफ डाइसोपायरामाइड फास्फेट, जिसको हमने सार में भी देखा था। तो ये मेनली फोर कंपोनेंट्स से मिलके बना है। फर्स्ट है phenyl ring, pyridine ring and diisopropyl amine group है, तो और एक फास्फोरिक एसिड। तो इन्हीं सब चीज़ से मिलके बना है हमारा डाइसोपायरामाइड फास्फेट। तो हम इन्हीं चीज़ों का यूज़ करके इसको सिंथेसाइज करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें कौन-कौन से प्रिकर्सर जो है वो यूज़ होते हैं। तो फर्स्ट है टू ब्रोमो पायरिडीन लेंगे एंड इसको हम रिएक्ट कराते हैं टू फेनाइल एसीटोनाइट्राइल के साथ। तो जब ये दोनों जो है आपस में रिएक्ट करेंगे तो यहाँ से टू ब्रोमो पायरिडीन से B R and two phenyl acetonitrile से एक जो है हाइड्रोजन जो है आपस में रिएक्ट करके एच बी आर के फॉर्म में रिमूव हो जाते हैं। तो हमको मिलता है two phenyl two pyridine two A two yl acetonitrile. तो गाइस ये है इसका स्ट्रक्चर। तो जब हम इन दोनों को आपस में रिएक्ट कराएंगे सोडियम एमाइड के प्रेजेंट में, तो हमको मिलेगा two phenyl two pyridine two yl acetonitrile. तो ये है यहाँ पे एच बी आर जो रिमूव हुआ है तो ये दोनों आपस में अटैच हुए हैं। देन हम फिर से क्या करेंगे, यहाँ पे इस स्ट्रक्चर में आप देखिए कि हमने यहाँ तक का जो है सिंथेसिस कर लिया है। अब हमको इस चैन को इसमें डायरेक्टली ऐड करना है। तो ये चैन है two chloro N N diisopropyl ethyl amine. तो हम इसके साथ इसको फर्दर रिएक्ट कराएंगे। तो जब ये दोनों एक दूसरे में कंबाइन होंगे तो यहाँ से एक एच एन इसका जो है two chloro and N diisopropyl ethyl amine का एक क्लोरीन जो है आपस में रिएक्ट करके एच सी एल के फॉर्म में रिमूव हो जाते हैं, तो फिर ये इसमें ऐड हो जाएगा, तो हमको एक इंटरमीडिएट जो है वो मिलता है। तो गाइस ये इंटरमीडिएट हमको ऑब्टेन हुआ जब हमने इसको रिएक्ट कराया तो, तो जैसे कि हमने देखा था कि यहाँ पे एक एस था और एक सी एल ग्रुप था, तो ये दोनों जो है एच सी एल के फॉर्म में रिमूव हो गए और ये ग्रुप जो है इसमें ऐड हो गया। देन हम फिर से इसको रिएक्ट कराएंगे अमाइड के साथ in the present of sulphuric acid. तो हम जब इसको अमाइड के साथ रिएक्ट कराएंगे तो हमको मिलता है डाइसोपायरामाइड। तो ये स्ट्रक्चर देख लीजिए, ये है डाइसोपायरामाइड। तो यहाँ पे एक सी एन था, साइनाइड ग्रुप था, तो इसको हमने रिप्लेस करके यहाँ पे एक अमाइड ग्रुप जो है वो ऐड किया है। अब इसके साथ जब इसको हमने अमाइड के साथ रिएक्ट किया तो, तो ये अमाइड ग्रुप जो है इसमें ऐड हो गया। बाकी स्ट्रक्चर जो है गाइस ये काफ़ी सिमिलर ही है, आप देख सकते हैं दोनों स्ट्रक्चर कंपेयर करके ये पूरा सेम ही है, बस यहाँ पे हमने साइनाइड को रिप्लेस करके यहाँ पे एक अमाइड ग्रुप जो है वो ऐड किया है, तो हमको मिला डाइसोपायरामाइड। तो डाइसोपायरामाइड को हम फर्दर रिएक्ट कराते हैं फास्फोरिक एसिड के साथ, तो यहाँ पे एक फास्फोरिक एसिड जो है वो ऐड हो जाएगा और इसी तरह से हमारा फाइनल प्रोडक्ट जो है वो डाइसोपायरामाइड फास्फेट जो है वो ऑब्टेन हो जाएगा हमको। तो गाइस ये था इसका सिंथेसिस जो आपकी, जो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब हम देखते हैं इसका यूज़। तो गाइस इसका यूज़ हम मेनली प्रॉक्सिसोमल वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया के लिए करते हैं एंड जो एट्रियल फिब्रिलेशंस होती है उसको कंट्रोल एंड मैनेजमेंट करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है एंड प्रीमेच्योर एट्रियल कॉन्ट्रैक्शंस को भी मैनेज करने के लिए इसका यूज़ हम करते हैं। तो गाइस ये थे use of Disopyramide phasphate. तो गाइस अगर आपको ये वीडियो समझ आया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ एंड इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you.